नमस्कार, मैं NAND RAM PALIWAL, सह आचार्य राजनीति विज्ञान। पिछले वीडियो में अपन ने मंत्रिमंडल मिशन योजना की सिफारिशें और उसके गुणों के बारे में चर्चा की थी। आज इस वीडियो में मंत्रिमंडल मिशन योजना या कैबिनेट मिशन के बारे में की दोष या त्रुटियों के बारे में चर्चा करेंगे। इस योजना में अनेक दोष थे, जैसे पहला निर्बल केंद्र। इस योजना के अनुसार जिस केंद्रीय सरकार की स्थापना होनी थी उसके पास केवल तीन विषय प्रतिरक्षा, संचार साधन तथा वैदेशिक संबंध रहने थे। इससे केंद्र अवश्य ही निर्बल रहता और भारत कभी भी शक्तिशाली राष्ट्र नहीं बन सकता था। दूसरा, पाकिस्तान के सार की स्वीकृति। यद्यपि भारत को इस योजना के अनुसार अखंड रख दिया गया था, परंतु मुस्लिम लीग की मांग को अधिक से अधिक किसी अन्य रूप में स्वीकार कर लिया गया। पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार करते हुए भी इसके सार को इस रूप में अपना लिया गया कि प्रांतों के अनिवार्य रूप समूह ग्रुप बनेंगे और केंद्र को दिए जाने वाले केवल तीन विषय को छोड़कर सारे विषय प्रांतों के पास रहेंगे। इस तरह से अपने अपने क्षेत्र में प्रांत अपनी मनमानी कर सकते थे। ख तथा ग समूह में मुस्लिम लीग अल्पसंख्यक वर्गों के साथ मनमाना बर्ताव कर सकती थी। इस तरह से इन प्रांतों में हिंदुओं और सिखों को मुस्लिम लीग की दया पर छोड़ दिया गया था। अगला, प्रांतों को अलग संविधान बनाने की इजाज़त। इस योजना में यह बड़ी भारी त्रुटि थी, दोष था कि प्रांतों को अपना अलग संविधान बनाने की इजाज़त दे दी गई। पहले प्रांतों को अपना था ग्रुप का संविधान बनाना था और बाद में संघ का। फलस्वरूप सारे भारत में एक ही प्रकार की शासन पद्धति की स्थापना नहीं हो सकती थी। देशी रियासतों के अनुचित अधिकार। इस योजना से देशी रियासतों को कुछ अनुचित अधिकार दे दिए गए। यह घोषणा की गई कि ब्रिटिश सरकार स्वतंत्रता के बाद देशी रियासतों के ऊपर सर्वोच्चता न तो स्वयं रख सकती थी और न ही केंद्रीय सरकार को दी जा सकती थी। इसका अर्थ यह था कि देशी रियासतें पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगी और यह उनकी इच्छा पर निर्भर होगा कि वे संघ के संविधान को माने या नहीं माने। इस तरह से इस योजना में भारत के अनेक टुकड़े टुकड़े कर दिए गए।
प्रांतों के समूह अवैज्ञानिक। प्रांतों के समूह किसी वैज्ञानिक ढंग से नहीं बनाए गए, बल्कि मुस्लिम लीग को प्रश्न करने के लिए ही बनाए गए थे। आसाम में हिंदुओं का बहुमत था, परंतु उसे बंगाल के साथ धकेल दिया गया, जहां मुसलमानों का बहुमत था। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में कांग्रेस का बहुमत था, परंतु उसे भी इसकी इच्छा के विरुद्ध समूह ग में धकेल दिया गया। प्रांतों के सांप्रदायिक आधार पर ग्रुप बनाना बहुत ही गलत बात थी। संविधान सभा पर रुकावटें। संविधान सभा भारत का संविधान अपनी स्वतंत्र इच्छा से नहीं बना सकती थी। इसको मंत्रिमंडल मिशन की योजना के अनुसार चलना था। संविधान पर कई अन्य रुकावटें भी थी और ब्रिटिश सरकार कुछ शर्तों के पूरा करने पर इस संविधान को लागू करती। इसलिए आलोचकों के अनुसार इस संविधान सभा के पास पूर्ण प्रभुसत्ता नहीं थी। इसके अतिरिक्त संघ निरंकुश रियासतों और लोकतंत्रीय प्रांतों से मिलकर बनता। ये दोनों में बेमेल बातें थी। कुछ अस्पष्ट बातें भी इस योजना में थी, जैसे इस योजना में प्रांतों के बारे में जो बातें दी गई थी वे सब अस्पष्ट थी। उनका कांग्रेस ने कुछ अर्थ निकाला, मुस्लिम लीग ने कुछ दूसरा अर्थ निकाला। अंतरकालीन सरकार की शक्तियाँ भी निश्चित नहीं की गई। क्रिप्स के सुझावों की इस की इस तरह इस योजना में यह दोष था कि या तो या तो ये सारी योजना स्वीकार की जा सकती है या अस्वीकार की जा सकती है। इसके कुछ बिंदुओं को नहीं अपनाया जाता। जैसे क्रिप्स के सुझाव को भी यह था कि या तो उन सुझावों को पूरी तरह मानो या फिर बिल्कुल भी मत मानो। इस योजना की तरफ राजनीतिक दलों का रुख भी भिन्न भिन्न था। कांग्रेस ने इस योजना को 25 जून 1946 को और मुस्लिम लीग ने इसे 6 जून 1946 को स्वीकार कर लिया। यद्यपि सिख इस योजना के विरुद्ध थे, परंतु कांग्रेस और भारत सचिव के आश्वासन पर इन्होंने भी इसे मान लिया। हिंदू महासभा ने इस योजना में प्रांतों के अनिवार्य समूह को अच्छा नहीं समझा।
साम्यवादी दल ने संविधान सभा पर रुकावटें तथा सांप्रदायिक धाराओं की निंदा की। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने यद्यपि इस योजना को स्वीकार कर लिया, परंतु उन्होंने प्रांतों के समूहकरण का भिन्न भिन्न अर्थ निकाला। कांग्रेस के अनुसार प्रांतों का समूहीकरण ऐच्छिक था, मुस्लिम लीग के अनुसार यह अनिवार्य था। इसलिए सारे देश में बड़ा भारी विवाद खड़ा हो गया। संविधान सभा का चुनाव। जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में मंत्रिमंडल मिशन योजना के अनुसार चुनाव हुए। ब्रिटिश प्रांतों के लिए 210 साधारण स्थानों में से कांग्रेस ने एक सौ निन्यानवे स्थान जीत लिए। जो 11 स्थान बाकी बचे उनमें से पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी ने दो स्थान, स्वतंत्र उम्मीदवारों ने छह स्थान, कम्युनिस्ट पार्टी ने एक स्थान, दलित उद्धार संघ ने दो स्थान जीत लिए। अठहत्तर मुस्लिम स्थानों में से मुस्लिम लीग ने तिहत्तर स्थान जीत लिए। शेष पाँच स्थानों में से कांग्रेस ने तीन स्थान, पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी ने एक स्थान और बंगाल की कृषक प्रजा पार्टी ने एक स्थान पर कब्जा कर लिया। संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि दो सौ छियानवे सदस्यों में से कांग्रेस का साथ देने के लिए 212 सदस्य थे और मुस्लिम लीग की आज्ञा पालन करने के लिए तिहत्तर सदस्य थे। शेष 11 सदस्यों में से भी छह कांग्रेस का नेतृत्व मानने के लिए तैयार थे। मुस्लिम लीग द्वारा मंत्रिमंडल मिशन योजना की अस्वीकृति। मुस्लिम लीग को चुनाव में कांग्रेस की शानदार विजय से घोर निराशा हुई। उसे इस बात पर भी क्रोध आया कि कांग्रेस द्वारा अंतरकालीन सरकार की योजना की अस्वीकृति के बाद लॉर्ड वेवेल मुस्लिम लीग के सहयोग से अंतरकालीन सरकार बनाने के लिए तैयार नहीं है। लॉर्ड पैथिक लॉरेंस तथा क्रिप्स के बयान से भी उसे दुख हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि जिन्ना का सब मुसलमानों की नियुक्ति के बारे में एकाधिकार नहीं हो सकता। मौलाना आज़ाद ने लिखा है, कांग्रेस के प्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 10 जून 1946 को बम्बई में एक प्रेस सम्मेलन में भाषण देते हुए कहा कि कांग्रेस संविधान सभा में भाग लेने के लिए सहमत हो गई है और मंत्रिमंडल मिशन योजना को संशोधित या तब्दील करने के लिए अपने आप को स्वतंत्र समझती है। कांग्रेस प्रधान का यह बयान सबसे बड़ी गलती थी। जिन्ना ने इस बयान का अपने लाभ के लिए खूब प्रयोग किया और योजना को उनतीस जुलाई 1946 को अस्वीकार कर दिया।
मिस्टर वीपी मेनन ने भी लिखा है कि कांग्रेस प्रधान जवाहरलाल नेहरू ने 6 जुलाई 1946 से शुरू होने वाले कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में कहा कि जहाँ तक वो समझता है, कांग्रेस के लिए किसी अंतरकालीन या लंबी योजना मानने का प्रश्न नहीं है। यह केवल उसके संविधान सभा में दाखिल होने का प्रश्न है। कांग्रेस तब तक संविधान सभा में रहेगी जब तक वह उसमें भारत के हित में समझेगी और जिस समय वह समझेगी कि इससे इसके उद्देश्य को हानि पहुँच रही है तो वह बाहर आ जाएगी। हम वहाँ जाकर जो कुछ करेंगे उसके लिए हम बिल्कुल स्वतंत्र होंगे। प्रांतों के समूह के संबंध में नेहरू ने कहा कि बड़ी भारी संभावना यह है कि कोई ग्रुप नहीं बनेंगे। जिन्ना ने शीघ्र ही प्रतिक्रिया दिखाई। उसने कहा कि मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग को त्याग कर बड़ी भारी कुर्बानी की थी, परंतु कांग्रेस ने प्रांतों की अनिवार्य समूहीकरण को नहीं माना। कांग्रेस ने अंतरकालीन सरकार को नहीं माना है और संविधान सभा में यह बहुमत के बल से मनमानी करना चाहती है। इसलिए मुस्लिम लीग इस योजना को अस्वीकार करती है। उसने पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए सीधी कार्रवाई करने की धमकी दी। 18 जुलाई 1946 को दिए गए अपने एक बयान में सर स्टेफर्ड क्रिप्स ने हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा कि प्रांतों का समूहीकरण अनिवार्य है। चुनाव के बाद कोई भी प्रांत किसी समूह से अलग हो सकता है। धन्यवाद।